मैगी कंपनी की शुरुवाद 1884 में स्विजलान में जूलिस मागी ने की थी उनका एम था कि वर्कर्स की फामली के लिए फूड जल्दी से जल्दी पकाया जा सके और उसमें न्यूट्रिशनल इंटेक को भी इंप्रूव किया जा सके मैगी ने सबसे पहले मार्केट में प्रोटीन रिच मील्स को सेल करना शुरू किया और उसके बाद 1886 में रेडी मेड सूप सेल करना शुरू कर दिया 1897 में जूलिस मैगी ने मैगी GMBH नाम की कंपनी का फामडेशन किया बाद में इस कंपनी को 1947 में नेसले ने एक्वायर कर लिया इंडियन मार्केट में मैगी को लॉंच करने के लिए 2 मिनट मैगी का एम हमारी मा की कन्विनियन्स को बढ़ाना था कंपनी ने कैमपेइन चलाया जिसमें ये दिखाया गया कि Maggie को सर्फ दो मिनट में पकाया जा सकता है और इस campaign के थूँ ये दिखाने की कोशिश की गई कि Maggie को बच्चे खुद बिना मा की मदद के बना सकते हैं 2001 तक Maggie इंडिया में Nestle का कोर ब्रैंड बन चुका था पर अब इंडिया में धीरे-धीरे लोग health conscious होने लगे थे जिसके लिए company ने taste भी और health भी का campaign चलाया और साथ में ही vegetable दाल आटा नूडल्स लॉंच किया पर आटा नूडल्स इंडियन कंस्यूमर को इतने पसंद नहीं आए इसलिए मैगी ने बाद में इसे market से withdraw कर लिया मैगी का टेस्ट में कर एक trade secret है एक हजार करोड की noodle market में धीरे धीरे दूसरे competitor जैसे ITC, HOL, Patanjali मारकेट में घुसने लगे पर फिर भी मैगी अपनी टेस्ट की वज़े से सब की फेवरिट बनी रही ताजा कुटे भुने मसालों की नई रेसिपी मैगी ने इंडिया की रूरल मारकेट जो एक बहुत बड़ी मारकेट है बहुत ही वास मारकेट है पर बहुत ही प्राइस सेंसिटिव मारकेट है इस मारकेट को भी कैप्चर करने के लिए कैमपेइन चलाए जिसके लिए मैगी कंपनी ने 5 रुपे के मैगी लॉंच की 2015 तक मैगी ने इंडिया की 60% नूडल मार्केट को कैप्चर कर लिया था मैगी देश के हर नुकड और कोने पर पाई जा रही थी इसका कारण था मैगी नूडल्स का सस्ता होना, पोर्टबल होना और इंस्टेंटली कुक कर लेना पर 2015 में कुछ ऐसा हुआ जो कंपनी ने कभी सोचा भी नहीं होगा 2015 में मैगी पर अस्थाई प्रतिबन लगा दिया गया Food Safety and Standard Authority of India मतलब फिसाई ने एप्रिल 2015 में उत्र प्रिदेश के 12 वंकी प्लांट में सप्राइज इंस्पेक्शन किया Sample को फिसाई के लाब में भेजा गया और रिपोर्ट में परमिसिबल लेवल से भी हाई लेवल का लेड और मोनो सोडियम ग्लूटामेट पाया गया जो consumable items में यूज करना मना था Nestle India Limited ने इस रिपोर्ट के खिलाफ अपील की और कहा कि मोनो सोडियम ग्लूटामेट नाचरल प्रसेस की वज़े से आया था ये बात उनकी वेब साइट पर भी मेंशन करी गई और कंपनी ने री इंस्पेक्शन के लिए रिक्वेस्ट किया इस अपील के बाद सैंपल को Calcutta में Government Authorized Lab में भेजा गया जिसने फिसाई के लेबरेटरी रिपोर्ट का ही समर्थन किया इन रिपोर्टों के कारण हेल्थ कंसर्ण के वज़े से कई स्टेट्स में मैगी की सेल और उसके यूस पर बैन लगा दिया गया और 9 जून 2015 को फिसाई ने अगले पांच महीनों के लिए मैगी पर नेशन वाइड बैन लगा दिया इस नेशन वाइड बैन के कारण नेसली ने भी अपने सभी आउटलेट से मैगी के प्रुडाक को वापस ले लिया और प्रॉमिस किया कि जैसे ही लाब के रिपोर्ट क्लेर होगी वैसे ही मैगी को दुबारा लॉंच किया जाएगा कमपनी ने लगभग 38 तन मैगी को जो लगभग 320 करोड की थी डिस्ट्रॉई कर दिया इस बैन के बाद मैगी के ब्रांड मिजडर अमिता बच्चन, प्रीते जिन्टा और माधुरे दिख्षित को ब्रांड को प्रमोट करने के लिए फटकार लगाई गई उनके खिलाब क्रिमिनल केस भी फाइल किये गए और अब इसका फाइदा मैगी के जो दूसरे कॉम्पेटीटर थे उन्होंने उठाना शुरू कर दिया टॉप रिमिन, यिप्पी, पतंजली, नूडल्स ने अपने नूडल्स को हेल्दी कहकर सेल करना शुरू कर दिया और हो भी क्यों ना, मैगी का 60% मार्केट शेर उनके लिए खुल गया था साउथ इंडिया में भी गर्मिन्ट ने नेसले के अगेंस केस फाइल किया और कंपनी के अगेंस 640 करोड का डामेज चार्ज किया मैगी पर बैन लगने के बाद नेसले कंपनी ने 17 सालों में पहली बार लॉस बुक किया था लेकिन मैगी के लिए इससे भी बुरी बाद ये थी कि मैगी अपने कस्टमर का अपने कंजियूमर का ट्रस्ट, विश्वास खोती जा रही थी और दूसरे ब्रैंड मारकेट को एग्रेसिवली कैप्चर करने में लगे हुए थे अब बात करते हैं कि मैगी जब मारकेट में इतने बुरे दौर से गुजर रही थी ऐसे दौर से गुजरने के बाद भी मैगी मारकेट में वापस कैसे आ पाई इसके लिए माना जाता है कि मैगी बहुत अच्छे से कस्मर रिलेशन्शिप मैनेजमेंट कर रही थी जब मैगी पर बैन लगाया गया था तब भी मैगी अपने कस्मर के साथ जुड़ी रही मैगी का एक एक अक्टव सोशल मीडिया पेच था जिसके थूवे सोशल मीडिया पोस्ट और आडविटीजमेंट के थूवे अपने ओडियन्स से कनेक्ट रही अपने फेस्बुक पेच फेबी कंपनी बार बार ये पोस्ट कर रही थी कि जल्द ही उनका फेवरेट मैगी कंजम्शन के लिए सेफ हो जाएगा कंपनी के लॉयल कस्म अभी भी कंपनी पर विश्वास कर रहे थे और कभी-कभी अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते थे कि वे अपने फेवरेट मैगी नूडल्स को कितना मिस्ट कर रहे थे उनके जवाब में भी मैगी ने कैमपेइण चलाया जिसमें दिखाया गया कि कैसे मैगी भी अपने कंजीमर को मिस्स कर रही थी Maggie company ने अपने customer से connect रहने के लिए एक help line number जारी किया और साथ में ही एक question answer का page भी बनाया ताकि customer के जितने भी queries है उनके mind में जो भी सवाल है उनका जवाब उने दिया जा सके अगस 2015 में Bombay High Coat ने इस shirt पर Maggie पर प्रतिबंध हटा लिया कि फिसाई द्वारा report की approval मिलने के बाद ही Maggie को market में दुबारा launch किया जाएगा और November 2015 में जब Nestle को फिसाई की मंजूरी मिली तो Maggie ने अपने welcome back campaign को start करना शुरू कर दिया ये एक emotional campaign था जिसने consumer का दिल फर से जीत लिया Nestle ने Maggie के 15 variant launch किये उन्होंने e-commerce जाइन के साथ मिलकर welcome kit बेचना शुरू किया जिसमें 12 Maggie के packet इखटे sell हो रहे थे कंपनी को बहुत अच्छा response मिला Snapdale ने सिफ 5 मिनट में 60,000 Maggie के kit sell कर दिये सब ठीक है हमारी Maggie में Maggie ही नहीं ऐसे लग रहा है मैं भी पास हो गई तो आईए हम समझते हैं हमें इस case study से क्या सीख मिलती है कुल मिलाकर हमने ये सीखा कि अंत में ये जो emotional connection होता है जो आपका आपके customer के साथ है वो important होता है ये emotional connection ही था जिसकी वज़़ से negative publicity होने के बावजूद Maggie फिर से market में sell होने लगी और मात्र दो साल में Maggie ने फिर से अपना 60% market share फिर से capture कर लिया और दूसरे competitor noodle brand इस situation का कुछ खास फाइदा नहीं उठा पाए I hope आप लोगों को ये case story पसंद आई होगी तो अपने दोस्तों के साथ जर्वर शेयर करेगा thank you so much